हेलो एवरीवन दोस्तों, welcome welcome welcome. CONSTRUCTION management की एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि अभी तक आपने तीनों लेक्चर देख लिए होंगे। मेथड ऑफ Project Management, इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं कि Project Management का तरीका कौन सा है। यहाँ पर अक्सर लोग, अक्सर लोग हैं ना, जो स्टूडेंट्स हैं, अभी तक मैं बहुत सारे स्टूडेंट को पढ़ा चुका हूँ, तो वो बहुत सारे लोग, बहुत सारे स्टूडेंट्स लर्नर्स कंफ्यूज होते हैं। इसको मैं एक एग्जाम्पल से, आपको पता है ना, जब भी कोई कंफ्यूजन होगा तो मैं एग्जाम्पल जरूर से लूँगा। मेरे दिमाग में बहुत सारे एग्जाम्पल आ रहे हैं, लेकिन अभी जो वो मोस्ट रिसेंट एग्जाम्पल हमेशा बेस्ट रिसेंट, बेस्ट एग्जाम्पल होता है। हाँ भाई, किसी को कोई एग्जाम्पल देना हो और उनके साथ अगर तुम हो तो जो मोस्ट रिसेंट चीज़ हो ना, वो बेस्ट एग्जाम्पल होता है। तो अभी अगर मेरे को एग्जाम्पल देना है तो मैं एग्जाम्पल लेता हूँ जो मेरे साथ मोस्ट रिसेंट हुआ, कि अगर मेरे को मीठी चीज़ खानी है, ठीक है, क्या है, मीठी चीज़ खानी है, स्वीट, एक मीठी चीज़ मुझे खानी है, ठीक है, तो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस। मीठी चीज़, मीठी चीज़ मतलब सिर्फ और सिर्फ मिठाई नहीं होता, ये तो आपको पता ही होगा। मेरे साथ, मेरे पास मिठाई का एक ऑप्शन है, आ, मेरे पास कैडबरी का एक ऑप्शन है, मेरे पास कुछ मीठे बिस्किट्स, मीठे dry fruit, fruit and so and so, बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारे ऑप्शंस। ये मीठी चीज़ के बहुत सारे ऑप्शंस। पर्पस क्या था? मीठी चीज़ का खाना। मीठी चीज़ कैसे खाया जाता है भाई? हम्म, मीठी चीज़ अगर ऑब्वियस बात है कि अगर पर्पस है हमारा मीठी चीज़ का खाना, तो ऑब्वियस बात है कि मुझे इनमें से कोई चीज़ को सिलेक्ट करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। मुझे अगर मीठी चीज़ का खाना है तो मुझे इनमें से कोई एक चीज़ को सिलेक्ट, कोई एक को, हाँ, कोई एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, कोई एक को सिलेक्ट करना। और मीठी चीज़ को सक्सेसफुली मेरे मुंह तक पहुंचाना है तो मैं एक सिंपल तरीका क्या है, ये आपको बहुत बेसिक लगा होगा लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ और कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, इसको रिलेटेबल में बनाऊंगा। यहाँ पर जो मिठाई पड़ी हुई है उसको मैंने यहाँ से पकड़ा और मैंने यहाँ से खा लिया।
एग्जाम्पल के तौर पर। लेकिन मैंने क्या बोल दिया, मिठाई, यानी ये चीज़ स्पेसिफाई हो गई। यहाँ पर जो मिठाई है इसके लिए मैं एम लिख लेता हूँ स्पेसिफाई। अब एक और बात है यहाँ पर, अगर मेरे सामने कैडबरी पड़ी होती तो मैं मिठाई की तरह ही खाता ना, यहाँ से वो कैडबरी का टुकड़ा पकड़ता और खा लेता। चॉकलेट पड़ी होती, चॉकलेट का टुकड़ा पकड़ता खा लेता। चलो चॉकलेट, और इसी तरीके से फ्रूट्स। सो CONSTRUCTION MANAGEMENT में मैनेजमेंट कैसे करना है, मैनेजमेंट कैसे करना है, यानी खाना कैसे ऐसे पकड़ के ऐसे मुंह में डालना, ये हमने सीख लिया। मैनेजमेंट कैसे करना है तो कोई भी प्रोजेक्ट है उसका, उसके स्टेजेस क्या रहेंगे। अभी हमारे स्टेजेस क्या हुए कि यहाँ से सबसे पहले मैं मिठाई को पकड़ा, फिर मैंने हाथ को ऊपर किया, उसको मुंह तक ले गया और फिर मैंने मुंह के अंदर डाल दिया। ये स्टेजेस है, हम्म, ये स्टेजेस है। चाहे आप मिठाई लो, चॉकलेट लो, फ्रूट लो, मिठाई लो, चॉकलेट लो, फ्रूट लो, ये स्टेजेस है। पकड़ना पड़ेगा, ऊपर ले जाना पड़ेगा, आगे ले जाना पड़ेगा, मुंह की तरफ ले जाके फिर उसको मुंह के अंदर डालना। ये स्टेजेस, ये चाहे आप कोई भी चीज़ ले लो, स्टेजेस तो फॉलो होने ही चाहिए। सो स्टेजेस, फेजेस, एलिमेंट, उसमें हमने देख लिया क्या था उसमें, planning, scheduling, monitoring and control, ये स्टेजेस है सभी के साथ कोई भी प्रोजेक्ट में लगेंगे एलिमेंट्स इसके फेज। ये फिर ऐसा कभी भी नहीं होगा, नहीं तो सक्सेसफुल प्रोजेक्ट नहीं होगा। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि कोई प्रोजेक्ट में कंट्रोलिंग नहीं है तो सक्सेसफुल नहीं होगा, वो एलिमेंट ही नहीं है, एक फेज ही उसका गायब है। फेज तो फॉलो करने होगा, बट उन फेज को फॉलो करने के लिए तरीका कौन सा है, मेथड कौन सी है, उसके बारे में आज चर्चा करने वाले हैं। अब समझ में आया दोस्तों क्या कहना चाह रहा हूं। ये हमारे हैं मेथड्स, मीठे खाने के हमारे ऑप्शंस। यहाँ भी मीठा खाना है, डिजायर रिजल्ट, इसके स्टेजेस सबके सेम रहेंगे। ऐसे पकड़ के ही खाना है, पकड़ के ही खाना है, इसको भी पकड़ के खाना है, इससे भी मीठा खा सकते हैं, इससे भी मीठा खा सकते हैं, ये भी अच्छा है। तो वैसे ही यहाँ पर सबका खाने का तरीका जो था वो एक तरीके से हमारे स्टेजेस से ऐसा सबके स्टेजेस वो तो रहेंगे। यहाँ पर मेथड जो है वो अलग हो सकते हैं, लेकिन हर एक मेथड में वही होगा, प्लानिंग, शेड्यूलिंग, मॉनिटरिंग, कंट्रोलिंग, वो तो होगा। So methods and stages are different. अरे समझे कि नहीं समझे यार, ये जो कंफ्यूजन हो रहा था ना बहुत सारे लोगों को होता है, इसीलिए मैंने पहले ही बता दिया। So methods and stages both are different, दोनों अलग अलग है। हमने स्टेजेस, एलिमेंट, फेजेस के बारे में बात करनी, अब मेथड के बारे में बात कर लेते हैं। मेथड के बारे में क्या बात करनी है सर?
उन सारे स्टेजेस को लेकर चलते हुए डिज़ायर रिजल्ट तक पहुंचना है, लेकिन उसमें कौन सा मेथड, तो उसमें हमारे पास CONSTRUCTION MANAGEMENT में बहुत सिंपल सा, बहुत बेसिक सा मेथड है, बार चार्ट। बार चार्ट्स हमारे मैनेजमेंट की शुरुआत ऐसे ही हुई थी। बार चार्ट में बहुत सिंपल है और बहुत सिंपल है। बार चार्ट में क्या होता है, बार चार्ट में क्या होता है, यहाँ पर समय लिखे होते हैं, ठीक है। वो समय दिनों में भी हो सकता है, वो समय वीक्स में भी हो सकता है, वो समय ईयर्स में भी हो सकता है। यहाँ पर समय लिखा होता है और यहाँ पर उन समय के साथ साथ होने वाली एसोसिएटेड एक्टिविटीज़ को लिखा जाता है, ठीक है। Approach slab, joints, roadways, deck, pier heads, piling, prepare site, ये वो। देखो यहाँ पर आप देख सकते हो पहले दो वीक की बात हो रही है। अगर कोई काम कर रहा है, एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर लिया गया है, ये यहाँ पर आपको एक्स एक्सिस के ऊपर आपको वीक्स दिख रहे होंगे, हम्म, वीक्स। तो पहले दो वीक के अंदर एक ही काम हुआ, क्या? प्रिपेयर साइट। और ये बहुत आसान तरीका है, नहीं तरीका है, बहुत आसान तरीका। और CONSTRUCTION MANAGEMENT की शुरुआत यही हुई थी, इस तरीके से ही हुई थी। बहुत आसान तरीका है, प्रिपेयर साइट। तो क्या बात कर रहे थे भाई हम? हाँ, दो वीक के अंदर सिर्फ और सिर्फ साइट प्रिपेयर की गई। उसके बाद दोस्तों पाइलिंग वर्क हुआ। देखो कितना आसानी से समझ, लेकिन पाइलिंग वर्क के साथ यहाँ पर कुछ ओवरलैप कर रहा है, पियर हेड्स वगैरह है ना, वो columns पियर हेड उसी का हिस्सा है। तो यहाँ पर कुछ पोर्शन ओवरलैपिंग करा, कुछ पोर्शन यहाँ पर ओवरलैप भी कर रहा है। ये देखो इतना पोर्शन ओवरलैप कर रहा है। और पिछले लेक्चर में मैंने आपको वो पैरेलल एक्टिविटी वाला बताया था ना, उसी के जैसा ही है कुछ। ये इतने समय में ये भी हो रहा है, ये भी हो रहा है। सो एक्स एक्सिस पे हमारे समय आ जाएगा और वाई एक्सिस पे हमारा काम आ जाएगा, बस कहानी खत्म। हम्म, एक्स एक्सिस पे हमारा समय आ जाएगा और वाई एक्सिस पे हमारा क्या आ जाएगा, काम आ जाएगा। इस तरीके से हमें जो प्रेजेंट करते हैं उसको बोलते हैं दोस्तों बार चार्ट या गंट चार्ट। बार चार्ट का दूसरा नाम क्या है दोस्तों? गंट चार्ट। क्यों इसका दूसरा नाम यह है? क्योंकि इसको इंट्रोड्यूस किया था हेनरी गंट ने लगभग 1800 समथिंग में। देखिए लेकिन वो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हम यहाँ पर एग्ज़ाम देने नहीं बैठे, हम यहाँ पर तो स्किल सीखने में। लेकिन बेसिकली आपको पता होना चाहिए, पुराना तरीका है, कुछ इस तरीके से हम प्रेजेंट कर सकते हैं और ये मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो इसमें भी आ, आपको समय एक्टिविटी शेड्यूलिंग हो रहा है नहीं हो रहा प्रॉपर तरीके से, आपने प्लानिंग पहले ही कर लिया होगा, प्लानिंग वाला हिस्सा हो गया, शेड्यूलिंग वाला हो गया। आ, अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो उसको चेंज भी कर सकते हैं, कंट्रोलिंग वाला हिस्सा भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। प्लानिंग, शेड्यूलिंग, कंट्रोलिंग को इस्तेमाल करके हम यहाँ पर बार चार्ट को इस तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं और हमें प्रोजेक्ट का पूरा आइडिया बार चार्ट के थ्रू मिल सकता है। देखो प्रोजेक्ट ख़त्म हो रहा है लगभग 21वें वीक के अंदर, ये हमारे पास जो एग्जाम्पल वाला है ये इस तरीके से बार चार्ट के थ्रू हेनरी गंट ने बना था, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, गंट चार्ट भी बोलते हैं। ये क्या है भाई, तो graphical representation of activity versus time. ये क्या है भाई, ये क्या है? It is nothing but a graphical representation of activity versus time. Graphical representation of activity versus time. Length of the bar represents the time required for completion of that activity. ये जो बार की लंबाई है, ये जो बार की लंबाई है, ये जो बार की लंबाई है, ये क्या शो करता है, समय शो करता है। देखो आपको दिख रहा होगा दो से छः, ठीक है, ये दो से छः इसका डिफरेंस लूंगा तो क्या होगा, सिक्स माइनस टू चार, यानी इस एक्टिविटी को ख़त्म होने में चार वीक लगे हैं भाई, क्योंकि एक्स एक्सिस में जो समय लिखा गया है वो वीक में, अगर डेज में होता तो मैं इसको चार दिन बोल देता, लेकिन एक्स एक्सिस पे जो समय लिखा गया है वो किस वीक में लिखा गया, वीक में लिखा गया। तो बार की जो लंबाई होती है इस पे, बार की जो लंबाई होती है वो क्या शो करता है, वो इसमें समय, टाइम, टाइम शो करता है, ऑब्वियस बात है। वाई एक्सिस पे क्या होता है भाई, वाई एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे हमारे पास अलग-अलग टास्क होते हैं, अलग-अलग एक्टिविटी और एक्सिस समय होता है और लेंथ ऑफ बार समय को शो करता है। ये बहुत सिंपल और बहुत बेसिक तरीका है और बहुत बेसिक चीज़ है, मेथड। अब दोस्तों इसके कुछ नुकसानात, कुछ ड्रॉबैक है जिसकी वजह से हम इसको बहुत ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट में इस्तेमाल नहीं कर सकते। कुछ क्या है दोस्तों, इसके नुकसानात है जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट में इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते।
तो क्या नुकसान है इसके फिर, आइए देखते हैं वन बाय वन। इसकी कुछ नुकसानात में से है इंट्रोड्यूस बाय हेनरी, ये तो हुआ लिमिटेशंस ऑफ बार चार्ट के तौर पर हमने यहाँ पर लगाई है। Lack of degree of detail, सबसे पहला नुकसान। डिग्री ऑफ डिटेल यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी जिनको नहीं पता उनके बारे में बात कर रहा हूँ मैं, उनको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये नहीं लिखा लैक ऑफ डिटेल, यहाँ पर लिखा है lack of degree of detail, यानी डिटेल्स तो है एक्टिविटी के बारे में, एक्टिविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा जा रहा है, एक्टिविटी के बारे में डिटेल्स तो हमारे पास है, लेकिन जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है। आइए इसको समझते हैं दोस्तों, इसको समझ से कहना क्या चाहते हो? भाई कहना ये चाहते हैं कि आपको ये तो पता चल गया कि प्रिपेयर साइट दो वीक में, और क्या पता चला इससे आपको वो दो वीक में क्या आपके पास डेली ब्रेक ब्रेकडाउन है, क्या आपके पास ये जो मेन एक्टिविटी है प्रिपेयर साइट उसकी सब एक्टिविटी के बारे में डिटेल है, हम्म, जो सब एक्टिविटी छोटी अदर एक्टिविटीज है उसके बारे में क्या डिटेल्स है आपके पास? नहीं है, नहीं है, क्या करें फिर, नहीं है। तो ये उसके एक ड्रॉबैक है, लिमिटेशन नहीं है। बार चार्ट अगर लिखने जाएंगे तो गंदा नहीं हो जाएगा यार, सिर्फ सात एक्टिविटी में बहुत गंदा हो जाएगा, सिर्फ सात एक्टिविटी, और बहुत बड़े प्रोजेक्ट में तो बहुत ढेर सारी एक्टिविटी होती है, इसमें कर भी नहीं सकते। ऐसा नहीं कि लिमिटेशन उसमें चलो इसमें लिख देते हैं, नीचे लिख देते, साइड में लिख देते, यहाँ पे दो वीक का पूरा मैं लिख देता हूँ कच्चा चिट्ठा, ऐसा नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता ऐसा। आप ठीक है मोटा मोटी तौर पर लिख सकते हो, ये क्या है मोटा मोटी तौर पर जो हम बोलते हैं आम लैंग्वेज में, मोटा मोटी तौर पर लिख सकते हैं कि दो वीक में ये काम हुआ, बाकी के चार वीक में ये काम हुआ, बाकी के थोड़े वीक में ये काम हुआ, फिर कुछ वीक में ये काम हुआ। ये मोटा मोटी तौर पर आप समय और एक्टिविटी को बता सकते हो, अब उसकी डिटेलिंग में नहीं जा सकते। Review of project progress, review of project progress, यहां पर भी दोस्तों आपको समझना होगा, यहां पर भी दोस्तों आपको समझना होगा। एक प्रोजेक्ट है, एक प्रोजेक्ट है जिसके बारे में आपने यहां पर लिख दिया कि भाई ये प्रोजेक्ट कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूट होगा, एक कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूट होगा। अब दोस्तों जब कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूट होने वाला है, ये प्रोजेक्ट कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूट होने वाला है, इसमें अगर आपसे ये सिंपल यही देखकर अगर हम सवाल करें कि पहले दिन कितना होगा, बहुत सिंपल सवाल है, पहले दिन कितना काम हुआ। चलो पहले दिन भी छोड़ दो, पहले वीक कितना काम हुआ, पहले वीक कितना। You can't say, भाई ये बात ध्यान रखना, आप ये नहीं बोल सकते कि सर दो वीक में साइट प्रिपेयर होने वाली है, यानी दो वीक में साइट प्रिपेयर का हंड्रेड परसेंट काम होने वाला है, तो दो का आधा एक वीक, और एक वीक में, एक वीक में पचास टका काम हो गया। ये प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस का इस तरीके से हम प्रीव्यू कर सकते हैं, लेकिन ये गलत ना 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 भाई, किससे बोला, किससे बोला ओवर एस्टिमेट चीज़ें थोड़ी करनी है भाई, किससे बोला पचास टका काम हो गया होगा, कहाँ लिखा है? बात तो सिर्फ इतनी है कि दो वीक में ये साइट प्रिपेयर हो गई। इट माइट बी पॉसिबल कि सेवेंटी फाइव परसेंटेज काम होगा, इट माइट बी पॉसिबल कि फोर्टी नाइन परसेंटेज या फोर्टी फाइव परसेंटेज काम हुआ, ये पॉसिबिलिटी है, यही पॉसिबिलिटी है। तो क्या करे फिर, क्या करे और क्या ना करे? प्रिपेयर साइट, ये उसके फिर उसमें डाल देंगे, ड्रॉबैक में डाल देंगे, ठीक है। इसी तरीके से कोई एक और अगर मैं एग्जांपल लेना चाहूँ तो मैं आपको ये पूछूँ कि भाई पाँच वीक में क्या काम हुआ, आप बोलोगे पाँच वीक में सर हम यहाँ कहीं होंगे, यहाँ कहीं, यहाँ कहीं, मतलब कुछ इस तरीके से, तो भाई ये कितना परसेंटेज कंप्लीट हुआ, एग्जैक्ट आइडिया नहीं है आपके पास, एग्जैक्ट आइडिया आपके पास नहीं, और इसीलिए हम इसको ड्रॉबैक में डालते हैं, दैट इज. उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सीख रहे होंगे हमारे फ्री वीडियोस के माध्यम से, लेकिन अगर आपको डिटेल में सीखना है, पूरा करिकुलम डिटेल में सीखना है, अलग-अलग स्किल के साथ सीखना है, एप्लीकेशन पे देखना है पीडीएफ के साथ और हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनना है, तो डेफिनेटली आप हमारे स्टोर का जरूर से हिस्सा बनिए। स्टोर का हिस्सा बनने का मतलब ये है आप अपनी स्किल रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, डिटेल में सीख सकते हो और अपने आप को बहुत आगे बढ़ा सकते हो। सर्च करिए simplified academy डॉट कॉम, आप एप्लीकेशन, एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। Download now. Lack of degree of details, पहले तो एक उसके बारे में बात थी, किसके बारे में, एक्टिविटी के बारे में, उसकी ज़्यादा डिटेल्स थी। दूसरा पॉइंट था कि हमारे पास प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस की प्रॉपर तरीके से डिटेल्स नहीं है, प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस की प्रॉपर तरीके से डिटेल्स नहीं है। उसके बाद दोस्तों है एक्टिविटी इंटर रिलेशनशिप।
एक्टिविटी इंटर रिलेशनशिप बात करें दोस्तों, एक्टिविटी इंटर रिलेशनशिप। अब दोस्तों यहाँ पर भी आपको समझना होगा कि ये भी एक लिमिटेशन है एक्टिविटी इंटर रिलेशनशिप। यहाँ पर हमें ये तो पता चल रहा है, यहाँ पर हमें ये तो पता चल रहा है कि यहाँ पर कुछ ओवरलैप है, कुछ ओवरलैप है, लेकिन एवरीथिंग इज प्रोसीडिंग, सब कुछ प्रोसीडिंग है। इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में आप देखोगे समय के साथ साथ एक्टिविटी सिक्वेंशियल मैनर में आगे जा रही है। देखो सिक्वेंशियल मैनर में इसका, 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 जब सिक्वेंशियल मैनर में आगे जा रही है तो हमारे पास ये नहीं है कि क्या ये इसके ऊपर निर्भर करती है। देखो इसको समझो यार, इसको समझो। यहां पर आप ये बोलोगे कि साइट प्रिपेयर होगी बाद में काम चालू होगा, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग है। साइट प्रिपेयर होगी बाद में काम चालू होगा, जो भी पाइलिंग वगैरह की, ये हमारी अंडरस्टैंडिंग। तो हमारी अंडरस्टैंडिंग है तो हमने इस तरीके से किया है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर है, ये सीधा मतलब हुआ कि नहीं हुआ? यानी ये नहीं होगा, ये अगर नहीं होगा, यानी साइट प्रिपेयर नहीं होगी तो ये वाला काम होगा नहीं होगा, ये वाला काम होगा नहीं होगा। यानी यहां पर हम बोल सकते हैं कि ये वाली एक्टिविटी इसके ऊपर निर्भर है। फिर यहां पर क्या बोलोगे, यहां पर तो देखो पहले ही चालू हो गया, खत्म होने से पहले यहां पर निर्भर नहीं है। फिर यहां पर आप बोलेंगे बाद में चालू होगा, यहां पर निर्भर है, यहां पर पहले चालू हो गया, यहां पर निर्भर नहीं है। अरे भाई साहब ये क्या हो रहा है, निर्भर है निर्भर नहीं है, निर्भर है निर्भर नहीं है, कहना क्या चाहते हो? तो कहना ये चाहते हैं कि ये बात जो निर्भर है निर्भर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ लाइन देख के नहीं समझा सकते, एक अंडरस्टैंडिंग के बाद समझा सकते हो। और जब अंडरस्टैंडिंग के बाद समझा सकते हो तो फिर हमारा जो पर्पस है इस मेथड के थ्रू वो फुलफिल नहीं हो रहा। इस मेथड के अंदर ही कुछ ऐसा होना चाहिए, कुछ ऐसा इंडिकेशन होना चाहिए जो ये सजेस्ट करे कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर है, ये नहीं है, it can be run parallelly, ये बाकी, यानी डिपेंडेंसी और नॉट डिपेंडेंसी या इंटरडिपेंडेंसी। ठीक है, एक सही वर्ड होगा इंटरडिपेंडेंसी। इंटरडिपेंडेंसी को दर्शाने के लिए हमारे पास कुछ नहीं। इस पर्टिकुलर मेथड में इंटरडिपेंडेंसी को या इंटर रिलेशनशिप, आपस में क्या तुम भाई बहन लगते हो, क्या लगते हो? <laughs> तो इंटर रिलेशनशिप को समझाने के लिए, इंटरडिपेंडेंसी को समझाने के लिए हमारे पास कोई मेजर नहीं है।
टाइम अनसर्टेनिटीज, देखो यहाँ पर ये जो बात हो रही है बार चार्ट के रिस्पेक्ट में, इसमें हम CONSTRUCTION को घुसा सकते हैं और हमने यहाँ पे घुसाया भी है। लेकिन मैंने आपको बोला है कि ये जो बार चार्ट है सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं CONSTRUCTION में आपको दिखता होगा, CONSTRUCTION के साथ खास नहीं है ये चीज़। मैनेजमेंट कोई CONSTRUCTION के साथ थोड़ी है। ये तो अलग बात है कि हम CONSTRUCTION फील्ड में जुड़े हुए हैं तो हम CONSTRUCTION MANAGEMENT की बात कर रहे हैं, लेकिन मैनेजमेंट तो जनरलाइज है। और ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि CONSTRUCTION के अंदर टाइम अनसर्टेनिटीज को अकाउंट किया जा सकता है और किया जाता भी, ये मैं आपको आगे समझाऊंगा। CONSTRUCTION एक रिपीटेटिव टास्क में है। CONSTRUCTION में अगर हम जो भी काम कर रहे हैं भाई, वो कोई रिसर्च वाला नहीं है यार। एक दीवार बनाना, एक column बनाना हम बहुत बहुत बार कर चुके हैं। हम मतलब इंसानियत के तौर पर बोल रहा हूँ, ठीक है, तुमने भले ही नहीं किया हो, लेकिन एक इंसानियत के तौर पर अगर हम देखने जाए ना, तो ये इंसानों के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं रही कि building बनाना ये वो चार पाँच, ठीक है, बुर्ज खलीफा जैसा वो एक्सेप्शन में आ जाएगा कि वो एक ही है पूरी दुनिया में और उसमें थोड़ा आर एन डी प्रॉपर तरीके से किया गया wind forces and other forces का। लेकिन इन जनरल भाई तीन तीन वाले की building बनानी है, तीन तीन फ्लोर की building बनानी है, तो इसमें अब कौन सा बहुत ज़्यादा रिसर्च या कौन सा बहुत ज़्यादा वो किया गया है, समझ रहे हो दोस्तों? उसमें हमारा कोई भी वो योगदान नहीं हो रहा अभी देखने चाहे तो। एक आध एक्सेप्शनल प्रोजेक्ट हो तो बात अलग है, तो मैं आगे उसके बारे में आगे चैप्टर में बात करेंगे जब हम पर्ट और सीपीएम की बात करेंगे ना, P E R T PERT, programme evaluation and review technique या project evaluation and review technique और सीपीएम यानी क्रिटिकल पाथ मेथड, तब मैं आपको उसके बारे में समझाऊंगा। यहाँ पर दोस्तों, और वो नेटवर्क इसी यानी इसी मेथड में भी आ जाएंगे, नेटवर्क का ही पार्ट है पर्ट एंड सीपीएम। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करें तो आप सोचो कि अगर मैनेजमेंट में, ये मैनेजमेंट के जनरली बात कर रहे हैं, बार चार्ट को आपने क्रिकेट में देखा होगा, क्रिकेट वगैरह में इस्तेमाल कर लिया या आपने छोटे मोटे टास्क में इस्तेमाल कर लिया, लेकिन अगर बार चार्ट को मुझे मार्स पे कोई रॉकेट भेजना है उसमें इस्तेमाल करना, मंगल ग्रह पे एक मुझे रॉकेट भेजना है और उसमें मुझे इस्तेमाल करना है बार चार्ट। आप सभी को पता है कि हमारा जो मंगलयान है, इसी तरीके से हमारा जो मार्स मिशन है, मैं अभी मैं इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से वर्ल्ड वाइड अगर बात करूँ तो आपको पता है कि जितने भी स्पेस एक्सप्लोरेशन के प्रोजेक्ट हैं उसमें बहुत सारी अनसर्टेनिटीज़ होती है, बहुत सारी क्या होती है, अनसर्टेनिटीज़ होती है।
और ऐसे प्रोजेक्ट जिसमें टाइम अनसर्टेनिटीज अनसर्टेनिटीज एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, एक इंपॉर्टेंट थिंग है, तो ऐसे जितने भी हमारे प्रोजेक्ट है उसमें ये काम आएगा, क्योंकि इसमें तो आपने बोल दिया दो वीक में हो जाएगा, आपने बोल दिया दो वीक में हो जाएगा, आपने बोल दिया छः वीक में, छः वीक तक ये दोनों हो जाएगा, आठ वीक तक या नौ वीक तक ये सब हो जाएगा, उसके बाद ये सब हो जाएगा, और इक्कीस वीक में तो ख़त्म प्रोजेक्ट, ये आपने बोल दिया, इसका मतलब तो ये हुआ ये बात है। बट ऐसा, बट ऐसा अनसर्टेन प्रोजेक्ट में कैसे होगा? यानी जो हम बोल सकते हैं research oriented, for example Mars mission, moon mission, ठीक है, इसी तरीके से जो अदर स्पेस एक्सप्लोरेशन के प्रोजेक्ट, ये एग्जाम्पल के तौर पर, तो वहाँ पर जहाँ कहीं टाइम अनसर्टेनिटी होगी वहाँ पर कुछ काम नहीं आएगा। It does not indicate the critical activities of the project कि भाई कौन से, अभी क्रिटिकल एक्टिविटी वाला है ना, एक बात समझनी पड़ेगी, मैं अभी जस्ट हिंट दे रहा हूँ, फिर हम आगे सीपीएम पढ़ेंगे तब क्रिटिकल पाथ में मैं आपको क्रिटिकल एक्टिविटी, क्रिटिकल इवेंट सारी चीज़ें समझाऊंगा। हर एक प्रोजेक्ट में कुछ ऐसी एक्टिविटी होती है, ज्ञान रखना है, ये किसी लिखना हो तो लिख भी लेना, तो क्रिटिकल एक्टिविटी को आगे हम बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करने वाले हैं। हर एक प्रोजेक्ट में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती है जो प्रोजेक्ट के मिनिमम टाइम को डिसाइड करती है। फिर से रिवाइज करके सुन लो और फिर से बोल भी लाओ यार, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल गया। हर एक प्रोजेक्ट में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती है जो प्रोजेक्ट की मिनिमम टाइम को डिसाइड करती है। हर एक प्रोजेक्ट में कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती है जो प्रोजेक्ट के मिनिमम टाइम को डिसाइड करती है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऐसी एक्टिविटी में कुछ डिले किया जाए तो प्रोजेक्ट में डिले हो जाएगा। इसका मतलब कौन सी एक्टिविटी जो प्रोजेक्ट के मिनिमम टाइम को डिसाइड करती है, ऐसी एक्टिविटी में अगर कुछ डिले किया ना तो प्रोजेक्ट में डिले हो जाएगा, प्रोजेक्ट में डिले हो जाएगा। तो वो जो एक्टिविटी होती है जिसकी वजह से प्रोजेक्ट का मिनिमम पॉसिबल टाइम डिसाइड होता है, और अगर उनमें डिले करने से प्रोजेक्ट में डिले आ सकता है, ऐसी एक्टिविटी को हम क्या बोलते हैं? Critical activity. अभी मैं आपको सेंटेंस में बोल गया, लेकिन इसका प्रॉपर मज़ेदार लेक्चर होने वाला है आगे। अभी आपने लिख लिया होगा, मैंने बहुत इंपॉर्टेंट। तो ऐसी एक्टिविटी यहाँ पे कहीं शो नहीं हो रही।
कहीं पता नहीं चल रहा कौन सी क्रिटिकल है कौन से नॉट क्रिटिकल यानी इसमें पता नहीं चल रहा कौन सी एक्टिविटी में डिले करने से प्रोजेक्ट में डिले होगा। आ, कोई ऐसा मत बोलना कि ऐसा कोई में भी डिले करेंगे प्रोजेक्ट में। आ, ऐसा नहीं होता मेरे दोस्तों, आप बाद में समझोगे, अभी आपको ऐसा जनरल पॉइंट ऑफ व्यू हो जाएगा कि यार मैं कोई में भी डिले करूँगा, ऐसा नहीं होता दोस्तों। कुछ क्रिटिकल एक्टिविटी और ध्यान उसका ही रखना होता है, हर एक प्रोजेक्ट में ध्यान उसका ही रखना होता है जो क्रिटिकल चीज़ें होती है, हम्म, उसी का ही ध्यान रखना होता है। जो नॉट क्रिटिकल है वो ऑटोमेटिकली हो जाएगी, जो क्रिटिकल है वो प्रोजेक्ट के ओवरऑल प्रोजेक्ट ड्यूरेशन में डिले कर सकती है। तो इस वजह से क्रिटिकल एक्टिविटी यहाँ पर नहीं है, वो आगे क्रिटिकल एक्टिविटी वही पूरा सीपीएम है, क्रिटिकल पाथ मेथड, ऐसा रास्ता जो हमें मिनिमम पॉसिबल प्रोजेक्ट ड्यूरेशन तक पहुँचा दे, ऐसा रास्ता, उसी को क्या बोलते हैं, क्रिटिकल पाथ। आगे हम अच्छे से समझे। नो कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन, खर्चा ऑप्टिमाइज करने के लिए कोई भी डिटेलिंग नहीं है, मैं ज़्यादा होगा कम होगा, कम को कितना और कम कर सकते हैं, कितना बेस्ट पॉसिबल बना सकते हैं। कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन पे कुछ बात नहीं है। तो ये सारे ड्रॉबैक है बार चार्ट के, ठीक है। अब ये बार चार्ट के एक ड्रॉबैक को काउंटर करने के लिए हमने फिर इंट्रोड्यूस किया माइलस्टोन चार्ट्स। बार चार्ट के एक या कुछ ड्रॉबैक को हमने काउंटर करने के लिए, कुछ लिमिटेशंस को दूर करने के लिए हमने इंट्रोड्यूस किया माइलस्टोन चार्ट। हमने मतलब इंसानियत की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, हमारी इंस्टीट्यूट ने इंसानियत की बात कर रहा हूँ, हमने, हमारे इंस्टीट्यूट ने नहीं खोजे माइलस्टोन चार्ट। ये देखो बार चार्ट तो अठारह सौ इक्यावन या वो टाइम पे हेनरी गैंट ने बनाया, तो हमने मतलब इंसानियत ने, तो इंसानियत ने फिर क्या किया कि यार ये यार ये दो वीक का टाइम है, अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट ही नहीं है इसमें, ठीक है भाई। प्रिपेयर साइड ये एक ही एग्जाम्पल है, आगे भी बहुत सारे। तो ये जो लंबे लंबे समय है इसमें कुछ ऐसे मोमेंट हो गए कि वो अचीव हो गए, इसका मतलब हमारा अब ये काम करना आसान हो गया या हमारा ये काम सही जा रहा है, है ना। हर एक काम में, हर एक बड़ी एक्टिविटी में, हर एक बड़ी एक्टिविटी, जैसे क्या है, अभी मेरे को यहाँ से अगर घर जाना है, ये ऑफिस वाला हमारा एरिया है, अगर यहाँ से मुझे घर जाना है तो पुल आता है, एक ब्रिज आता है, पुल आता है, तो अगर वो पुल पार हो जाता है उसके बाद कम ट्रैफिक होता है, एग्जाम्पल के तौर पर लेता हूँ, ठीक है। तो अब मेरी अगर एक्टिविटी मानो कि मुझे ऑफिस से घर जाना है, ये मेरी पूरी एक्टिविटी है, तो मेरे लिए मोमेंट क्या है, क्रिटिकल मोमेंट क्या है, पुल का पार करना, क्योंकि पुल पार करते समय तक ट्रैफिक ज़्यादा होती है और जैसे ही पुल पार होता है बड़े रोड्स आ जाते हैं और फिर ट्रैफिक कम हो जाती है। तो वो मेरे लिए मोमेंट हुआ, ये पूरी एक्टिविटी, मुझे घर नहीं पहुंचा हूं मैं, पुल पार करके मैंने एक मोमेंट को अचीव किया, उसी एक्टिविटी का हिस्सा है पुल का पार करना।
समझो इस तरीके से। तो ऐसे ही हर एक एक्टिविटी में कुछ इंपॉर्टेंट मोमेंट्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट मोमेंट्स होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं, उसी को हम क्रिटिकल इवेंट्स बोलते हैं। तो हमने जब माइलस्टोन चार्ट प्रेजेंट किया, हमने मतलब इंसानियत ने, तो उसमें क्या ध्यान रखा भाई, ऐसे जो माइलस्टोन्स है, एक माइलस्टोन अचीव हुआ भाई, पुल पार हो गई भाई, जैसे कि भाई आगे अपने इंडिया को यार फाइनल जीतना है तो सेमीफाइनल जीतना पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा यार। फाइनल तक पहुँचने के लिए हमारा इंपॉर्टेंट मोमेंट क्या है, सेमीफाइनल को जीतना। सेमीफाइनल जीत गया मतलब वो एक हमारे लिए अल्टीमेट टारगेट क्या है, शुरुआत से लेकर हमें कप चाहिए, चैंपियनशिप का कप चाहिए। लेकिन उस जर्नी के दौरान हमें कुछ नॉकआउट मुकाबले जीतने होते, वो हमारे क्रिटिकल मोमेंट्स हैं, वो हमारे माइलस्टोन्स हैं। ऐसा ही हर एक एक्टिविटी का होता है, हर एक टास्क का होता है कि उसके कुछ significant events in every activity that that signifies the end of certain section of the main activity. Main activity का कुछ इंपॉर्टेंट हिस्सा खत्म हो चुका है, ये आपके लिए माइलस्टोन है, ये आपके लिए अचीवमेंट है। Each milestone can be considered to be specific event along the main activity. There are significant event in every activity that signal the end of certain section of the main activity. और उसको क्या बोलते हैं, माइलस्टोन बोलते हैं। तो हमने फिर जब हमने फिर जब बार चार्ट को लिया, हमने फिर जब बार चार्ट को लिया कुछ इस तरीके से, और इसमें बहुत सारे लिमिटेशंस आए, उन लिमिटेशन को काउंटर करने के लिए फिर हमने माइलस्टोन्स को रखना चालू किया कि भाई ये एक्टिविटी है, इसका माइलस्टोन यहाँ अचीव हुआ। माइलस्टोन को आप कैसे भी दर्शा सकते हो, आप एरो के थ्रू दर्शा सकते हो, आप गोल कर सकते हो, लाइन कर सकते हो, त्रिकोण कर सकते हो, इस तरीके से दर्शा सकते हो। एक माइलस्टोन को दर्शाना ये हमारे लिए अभी प्रेजेंटली इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कुछ काउंटर करने की माइलस्टोन समझ गया ना, उस माइलस्टोन को हमने एक कोई एक्टिविटी चल रही थी उसके माइलस्टोन को शो कर दिया कि इसका माइलस्टोन इतने समय के बाद आता है, ये मोमेंट पर आता है, ये मोमेंट अचीव हो गया मतलब इसका माइल इस एक्टिविटी का माइलस्टोन अचीव, तो माइलस्टोन को प्रेजेंट करना चालू कर दिया। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मुझे इसमें माइलस्टोन प्रेजेंट करना है तो मान लो कि माइलस्टोन एक वीक पे होता है, तो मैं कुछ इस तरीके से इसका माइलस्टोन शो कर सकता हूँ। माइलस्टोन को आप अपना एक सिंबल दे दो इस तरीके से। ज़रूरी नहीं है कि वो, वो एंड में ही हो भाई, है ना, और वो ज़रूरी नहीं है वो एंड में ही हो। यानी पुल पार करने के बाद भी बहुत सारा रास्ता मेरे को काटना है घर पहुँचने तक, लेकिन वो एक माइलस्टोन है क्योंकि आप ट्रैफिक नहीं, तो ऐसे माइलस्टोन जरूरी है कि एंड पर हो, शुरुआत में भी हो सकते हैं, बीच में भी हो सकते हैं, एंड पर भी हो सकते हैं। सो ये माइलस्टोन को प्रेजेंट कर दिया। बार चार्ट, यानी बार चार्ट एक तरीके से क्या है भाई, अरे माइलस्टोन चार्ट एक तरीके से क्या है, रिवाइज वर्जन है। माइलस्टोन चार्ट एक तरीके से क्या है, बार चार्ट का रिवाइज वर्जन है जिसमें माइलस्टोन को डाल दिया। यानी माइलस्टोन चार्ट भी बार चार्ट ही है, बस खाली माइल उसमें माइलस्टोन को बता दिया भाई, और कुछ खास नहीं किया इसमें। लेकिन जो हमें फोकस करना है, यानी मनी कहने का मतलब ये कि माइलस्टोन बचा बताने से भाई बाकी की प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हो जाएगी यार, बाकी के प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। हाँ, सिर्फ और सिर्फ माइलस्टोन बताने से बाकी की प्रॉब्लम सॉल्व होगी नहीं हो रहे भाई, सिर्फ और सिर्फ माइलस्टोन बताने से बाकी के प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहे, तो फिर क्या करे? तो फिर हमने कुछ ऐसा किया, सबने, हमने मतलब हम इंसानों ने मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ ऐसा किया कि जो इतिहास बन गया। इतिहास बन गया मतलब अब हम यही अप्रोच इख्तियार करते हैं अपने मैनेजमेंट स्किल को शो करने का, that is network analysis. और आगे हमारी पूरा का पूरा जो बातें हैं, जो हमारे इम्पोर्टेंट मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से लेक्चर चलने वाले हैं, सी पी एम पार्ट इसी का भाग है भाई, नेटवर्क एनालिसिस का ही भाग है, C P M critical path method and P E R T program evaluation review technique. इसका फ़ायदा वही है जो वहाँ पर नहीं था। आसान भाषा में बोलना चाहे तो इसका फ़ायदा वही है जो वहाँ पे नहीं था। क्या है भाई? Shows inter relationship between various activities and event, can be used for big and complicated projects having large number of activities, helpful in rescheduling and controlling as it directly indicates the time required in between two milestone or activities, used for project or activities. यानी वहाँ पर जितनी भी सारी खराबी थी अनसर्टेनिटीज के साथ वाली भी, वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो, वो पी आर टी का हिस्सा है। फिर ये जो नेटवर्क एनालिसिस है ये दो भागों में डिवाइड होता है, दो भागों में बंटता है, एक में आता है पट और एक में आता है सीपीएम। ठीक है, तो अभी तक की कहानी में आपको समझ में आ गया होगा कि अब, अब आगे हमको किस पे जोर देना है भाई, आगे हमको जोर देना है इस पे, नेटवर्क एनालिसिस पे। ठीक है, और जो भी हमारे माइलस्टोन चार्ट्स हैं या जो भी हमारे बार चार्ट्स हैं उसके लिमिटेशंस सब यहाँ पर काम काउंटर हो गई। आगे जितने भी चैप्टर्स हैं वो इसी के ऊपर आएंगे। और इसी के साथ अभी हम इंट्रोडक्शन वाले पोर्शन को ख़त्म कर रहे हैं। और क्योंकि हाँ भाई नेटवर्क की तरफ जाना है तो कुछ फंडामेंटल्स हमें समझने होंगे। ठीक है, तो अगले सेशन में दोस्तों हम मिलते हैं फंडामेंटल्स ऑफ नेटवर्क के साथ। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं, एंड करते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, और सारी चीज़ें रिवाइज करके आना।
फंडामेंटल्स ऑफ नेटवर्क में मिलते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सीख रहे होंगे हमारे फ्री वीडियोस के माध्यम से, लेकिन अगर आपको डिटेल में सीखना है, पूरा करिकुलम डिटेल में सीखना है, अलग-अलग स्किल के साथ सीखना है, एप्लीकेशन पे देखना है पीडीएफ के साथ और हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनना है, तो डेफिनेटली आप हमारे स्टोर का जरूर से हिस्सा बनिए। स्टोर का हिस्सा बनने का मतलब ये है आप अपनी स्किल रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, डिटेल में सीख सकते हो और अपने आप को बहुत आगे बढ़ा सकते हो। सर्च करिए simplifiedacademy.com, आप एप्लीकेशन, एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। Download now.